हाई दोस्तों आप देख रहे हैं फल्मीबीट और मैं हूँ आपके साथ कृतिका फिर से रध हुआ है कैप्टेंसी टास्क इस बात की जानकारी तो हम आपको पहले ही दे चुके हैं लेकिन अब जो इस खबर में ताजा अपडेट आया है वो ये है कि बिग बॉस ने तीन घर वालों को दी है सजा क्या है वो सजा चली आपको बताते हैं लेकिन उससे पहले आप फल्मीबीट को फटा पट से सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबा दें बिग बॉस में इस हफते का कैप्टेंसी टास्क काफी एंटेटेनिंग था खास बात ये थी कि इस टा वालों की कैप्टेंसी की दावेदारी किसी दूसरे के पास थी पारस चाबडा के पास असीम रियास माहरा शर्मा के पास पारस चाबडा और असीम रियास के पास रश्मी देसाई की तस्वीर थी पारस खुद कैप्टें बनना चाहते थे इसलिए माहरा ने उनकी तस्वीर नश्ट नहीं की असीम रश्मी को क्याप्टन बनाना चाहते थे असीम ने पहले ही साफ कह दिया था कि वो क्याप्टन नहीं बना चाहते हैं उन्होंने पारस से अपनी तस्वीर को जलाने को भी कहा था लेकिन पारस इस बात पर अड़े रहे कि पहले वो रश्मी की तस्वीर नश्ट करें क्यूंकि पारस रश्मी को कैप्टन नहीं बनाना चाहते थे तीन कंटेस्टेंट्स के बीच काफी बहस हुई बिग बॉस की चितावनी के बाद भी तीनों इसे कोई भी तस्वीर नश्ट करने को राजी नहीं हुआ अंत में बिग बॉस ने पारस असीम माहिरा को डांट लगाई बिग बॉस ने तीनों को सजा सुनाते हुए कहा ये इस सीजन का पंदरवा हफता है यहां से एक एक दिन हफता एहम है लेकिन आप अभी भी डास को आगे ले जाने के बजाए इसे रद कराना चाहते हैं कारियों को रद कराने की परंपरा को यही रोकते हुए बिग बॉस असीम पारस और माहिरा को पनिश्मेंट के तौर पर घर का अगला कैप्टन चुने जाने तक सारा काम करने की सजा सुना दी है यानि की अब जब तक नया कैप्टन घर का नहीं चुना जाता है तब तक घर का सारा काम असीम रियास, पारस शाबडा और माहिरा शर्मा को करना होगा फलहाल अस वीडियो में इतना ही लेकिन आप अमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलेगा